नमस्ते, अलो फ्रैंट्स, मैं शालीनी चापुरेश क्लास में आज एक और आपके लिए क्राफ्ट आइटम लेके आई हूँ, आज भी मैं आप लोगों को एक लाइम बनाना सिखाऊंगी दोस्तों मैं जो यहाँ पर आप लोगों को आइटम सिखाती हूँ क्राफ्ट के, वो मेरी कोशिश यह रहती है कि कम से कम खर्च में आपके घर में जो सामान अवेलेबल हो, उनी से आप कुछ नए आइटम बना सके तो उसी हिसाब से आज भी मैं आपके लिए जो प्राफ्ट आइटम लेके आई हूँ, वो घर की ही चीजों को यूज करके आप बना सकते हैं तो चलिए देखते हैं दोस्तों आज हम जो लैंप बनाएंगे उसके लिए हूँको एक ये चॉकलेट का नबबा चाहिए खाली, चिली लारिट्स चाहिए ये अलग-अलग कलर्स की मार्केश में अविलेबल हैं, आप अपनी चॉइस के हिसाब से कोई सा भी कलर दे सकते हैं एक इंबुजिबर टेप, एक ये पेपर टेप, कटर और सीजर दोस्तों आज जो हम लैंप बनाएंगे इसको बनाने के लिए इसके बॉक्स के अंदर जो ये चॉकलेट का कंटेनर है गोल्डन वाला हम इसको यूज़ करेंगे इसमें हर ब्लॉक में, सैंटर में हम सबसे पहले कटर से और सीजर से बल्ब के साइस के छोटे-छोटे छेट कर लेए बिल्कुल दीरे से आप इसको उतना ही बड़ा कट लगाए जितनी आपको जगवत है कट लगाने के बाद इस कट के चारों साइट के थोड़े-थोड़े कॉर्नर हम सिजर से काट देंगे जिससे बीश में एक होल हो जाएगा और उसमें हम बल्ब फिट करेंगे यह इसके होल बिल्कुल छोटे से ही हमें करने जिससे की बल्ब एकदम उसमें फिट हो जाए ज्यादा लूज ना रहे यह छेद करके हम बल्ब को इसमें अंदर फिट करेंगे हर ब्लॉक में एक-एक बल्ब हम फिट करेंगे और पीछे से इसके वायर को हम यह पेपर टेप से इस्टिक कर देंगे जिससे उसमें थोड़ी मजबुत दिया जाएगी यह पूरा करने के बाद इसके यह बचे हुए सारे बल्ब हम बहार की तरफ इसमें चारों तरफ इन्विजिबल टेप से इस्टिक कर देंगे और इसको वापस हम जो हमारा प्लास्टिक का कंटेनर था उसमें फिट कर देंगे है बड़ा आपको लैंग बनाना है आपको उसके लिए जितने बल्ट की जरूरत हो उतनी ही छोटी लाइट आप खरीदें बहुत ज्यादा बड़ी लाइट होगी तो ये कट करके ठीक से नहीं लग पाती है और ये करने के बाद हम इसको वापस इसका जो प्लास्टिक कंटेनर है उसमें डबल साइड़ेट टेप से स्टिक करके फिट कर देंगे ये दिखें दोस्तों ये हमारी लाइट तयार है आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं तो देखा दोस्तों आपने जो हमारा पुराना एक चॉकलेट का बॉक्स था उसको हमने लाइट से डेकोरेट करके कितना सुन्दर लैंग बना लिया और उसको कितना नया लुक दे दिया तो चलिए अब आप ये बनाएए नेक्स्ट एपिसोड में फिर हम कोई एक नया इटम सीखेंगे तब तक के लिए नमस्ते बाइए लाइक शेर सब्सक्राइब